Hello everyone, आज हम लोग इस लेक्चर में डिस्कस करने वाले हैं genetics. genetics genetics के अंदर अपन बात करेंगे आज स्पेशल टाइप ऑफ क्रॉस की। ओके, क्या करेंगे बात? Special cross, special cross. Okay, और इस स्पेशल क्रॉस के अंदर अपन बात करने वाले हैं, जो फर्स्ट आपका टॉपिक है सब हेडिंग, वो है बैक क्रॉस की। ओके, कौन सा cross? Back cross, back cross. ये जो क्रॉस है इसका डेफिनेशन क्या है? When crossing of क्या? Crossing of F one progeny, यानी एफ वन जनरेशन का, एफ वन जनरेशन प्रोजेनी, या फिर इसको ऑफस्प्रिंग बोलेंगे। Okay, to any of parents, okay, any of two parents या पेरेंट्स बोल सकते हैं अपन। यानी इसका मतलब क्या हुआ, that is parents का मतलब ये कैपिटल टी कैपिटल टी या फिर small T small T, pure parent होना चाहिए, ये जीनोटाइप होना चाहिए पेरेंटल का। ओके, ये क्या है? Parental genotype, parental genotype, done. तो ये यहाँ पे क्या बोल रहा है, बैक क्रॉस जो है वो कि एफ वन जनरेशन का, एफ वन जनरेशन का progeny, okay, F one generation जो है वो किसी भी पेरेंट से वो प्रोजेनी, कोई भी पेरेंट्स, यानी वो कैपिटल टी या फिर small T small T, tall या प्योर ड्वार्फ है, डोमिनेंट या रिसेसिव, दोनों में किसी भी पेरेंट से क्रॉसिंग करता है तो उसको अपन क्या बोलेंगे? बैक क्रॉस बोलेंगे। डन। जैसे कि अपन यहाँ पे एग्जांपल देते हैं, तो एग्जांपल इस तरीके से यहाँ पे लिखो बैक क्रॉस का। ओके, सपोज ये आपका कैपिटल टी हो गया parental genotype and small T, ये वाला पार्ट क्या हो गया? मेल, एंड ये पार्ट फीमेल। ओके, तो यहाँ पे राइट डाउन कर लो male partner, okay, male, and ये वाला पार्ट क्या हो गया? फीमेल। अब ये जो पेरेंटल कॉम्बिनेशन है, ये कौन सा कॉम्बिनेशन हो गया आपका? ये जो पार्ट है पेरेंटल कॉम्बिनेशन, parental genotype. Okay, तो ये जो जीनोटाइप है ये आपस में क्या करेंगे, क्रॉस करेंगे। ओके, तो ये जब क्रॉस करेंगे दोनों आपस में, ये दोनों जब क्रॉसिंग होगा दोनों का, तो यहाँ पे क्या प्रोडक्ट बन के फॉर्म होके आएगा आफ्टर क्रॉसिंग, क्रॉसिंग के बाद क्या यहाँ पे आएगा, क्रॉस। यहाँ एफ वन जनरेशन में क्या फॉर्म होगा आपका, एफ वन जनरेशन में आपका आएगा capital T and small T. Done. ये कौन सा जनरेशन हो गया, ये हो गया आपका F one generation, F one generation. Okay, ये एफ वन जनरेशन का ऑफस्प्रिंग हो गया। ओके, नेक्स्ट अब अपन समझते हैं कि किसको बोलेंगे test cross और कौन सा होगा बैक क्रॉस। ओके, तो जब ये एफ वन जनरेशन का प्रोजेनी है, ऑफस्प्रिंग है, ऑफस्प्रिंग, ओके, या फिर प्रोजेनी, डन। तो ये ऑफस्प्रिंग जब क्रॉसिंग करेगा किससे, एनी ऑफ पेरेंट्स, ये या तो क्रॉस करेगा ये रिसेसिव फॉर्म वाला से, ओके, या तो फिर किससे करेगा क्रॉस, ये डोमिनेंट फॉर्म से करेगा क्रॉस। तो ये दोनों में क्या कहलाएगा, ये जब अगर रिसेसिव फॉर्म से क्रॉस करने वाला है तो इसको अपन क्या कहेंगे, test cross, test cross. Done. अगर ये डोमिनेंट फॉर्म से अगर क्रॉसिंग क्रॉसिंग करेगा तो इसको क्या बोलेंगे, आउट क्रॉस, आउट क्रॉस। तो ये नोमेनक्लेचर हो गया किसका, अगर ये डोमिनेंट फॉर्म है, ये क्या है डोमिनेंट, डन, और ये रिसेसिव पेरेंटल कॉम्बिनेशन है, तो उससे क्रॉस करेगा, तो अगर रिसेसिव एफ वन जनरेशन अगर रिसेसिव से कर रहा है तो उसको क्या बोलेंगे, test cross. और जो कि test cross ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यही ज़्यादा यूजफुल होगा। डन। तो इसको अपन समझते हैं आगे test cross के बारे में। बैक क्रॉस के अंदर ही आपका क्या आ गया, नेक्स्ट जो पॉइंट आ गया वो test cross का, test cross, सब हेडिंग इसके अंदर। व्हेन इसका क्या है, when F one generation, F one generation offspring या फिर प्रोजेनी क्रॉस विथ, किसके साथ क्रॉस करेगा एफ वन जनरेशन का, cross with cross with recessive, क्या recessive parental, recessive phenotype of parental parents. Done. तो ये जो क्रॉस होगा वो क्या कहलाएगा, this is known as this is known as test cross. Okay, तो इसका डिफिनीशन हो गया test cross का कि जब एफ वन जनरेशन का जो ऑफस्प्रिंग है एफ वन जनरेशन का, वो रिसेसिव फिनोटाइप। ओके, जैसे कि आप यहाँ पे देख लो ये किससे कर रहा है, एफ वन जनरेशन जो है वो रिसेसिव फिनोटाइप है। ये क्या कौन सा है, recessive small T small T, और ये कैपिटल टी कैपिटल टी क्या है, डोमिनेंट। तो डोमिनेंट वाला रहेगा वो क्या कहलाएगा, आउट क्रॉस, जो कि ज़्यादा यूजफुल नहीं है, और ये test cross हो गया। डन। तो इसमें अपन क्या देखेंगे, इसका पॉइंट अपन देखते हैं पहले। सबसे पहले इसका एग्जाम्पल अपन देखेंगे MONOHYBRID क्रॉस के अंदर। एग्जाम्पल अपन यहाँ पे देखेंगे, इस तरीके से क्रॉस अपन देखेंगे test cross का। ओके, इन मोनोहाइब्रिड फर्स्ट जो है in monohybrid cross test cross, इसके इसके अंदर अपन एग्जाम्पल देखने वाले हैं। तो ये एग्जाम्पल आप देखो यहाँ पे, सपोज यहाँ पे पेरेंटल कॉम्बिनेशन कैसा रहेगा। सबसे पहले जो पेरेंटल है वो क्या है, एफ वन जनरेशन वाला पार्ट है। ये कौन सा है, एफ वन जनरेशन का। नेक्स्ट अब ये किसके साथ करेगा, ये पेरेंटल रिसेसिव, ये क्या है, ये वाला पार्ट क्या है आपका एफ वन जनरेशन का, एफ वन जनरेशन। डन। और ये पार्ट किसका किसका है, रिसेसिव पेरेंटल फिनोटाइप। ओके, तो यहां से क्या निकल के आएगा, इससे कौन सा गैमेट निकलेगा, इससे दो गैमेट निकलेगा, capital T and small T, two gametes निकला इससे, और यहाँ से सिर्फ ओनली वन गैमेट निकलेगा स्मॉल टी। ओके, ये क्या है, गैमेट्स। डन। अब ये जब आपस में क्रॉस करेंगे तो क्या फॉर्मेशन करेंगे, इसका क्रॉसिंग होगा, ये हो गया आपका, क्रॉस करेंगे दोनों आपस में इससे, तो क्या फॉर्मेशन होगा, कैपिटल टी स्मॉल टी के साथ अगर क्रॉस करेगा तो क्या फॉर्म होगा, यहाँ पे आपका बनेगा capital T small T. Okay, ये क्रॉस हो गया, डन। नेक्स्ट, इसके अंदर ये जो स्मॉल टी स्मॉल टी के साथ अगर क्रॉस करेगा तो क्या फॉर्म करेगा, फॉर्मेशन होगा किसका, स्मॉल टी स्मॉल टी, यानी ये जो फॉर्म्ड हुआ यहाँ पे ये हो गया टॉल फिनोटाइप और ये ड्वार्फ। ओके, यानी कि ये रिसेसिव हो गया, ये डोमिनेंट, डोमिनेंट, डन, और ये रिसेसिव। ओके, तो ये दो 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 फिनोटाइप यहाँ पे हुआ, लेकिन इसका जो जीनोटाइपिक रेशियो क्या होगा, जीनोटाइपिक टाइप रेशियो, जीनोटाइप का रेशियो अपन यहाँ पे देखेंगे, ये क्या होगा, जीनोटाइप में कैसा आया आपका one is to one, done. Genotype कैसा आएगा, एक टॉल आएगा एक ड्वार्फ आएगा, ये कैपिटल टी कैपिटल टी एक ही जैसा होगा, तो ये वन is to one होगा यहाँ पे, वन is to one. जैसे कि यहाँ पे कैसा आया, ये जीनोटाइप किसका है, कैपिटल टी स्मॉल टी एक ही है यहाँ पे फॉर्म हो रहा है, और स्मॉल टी स्मॉल टी भी एक ही फॉर्म हो रहा है, तो ये genotype one is to one होगा। नेक्स्ट फिनोटाइप, फिनोटाइप फिनोटाइप का रेशियो ये भी क्या आएगा, one is to one, one is to one. यहाँ पे समझो इसका फिनोटाइप टॉल एक ही है, एक टॉल होगा और एक ड्वार्फ, डन। इसलिए रेशियो सेम आएगा, जीनोटाइप और फिनोटाइप का रेशियो सेम जहां पे दिखे आपको समझ लो वहां पे test cross हो रहा है। एफ वन जनरेशन जो है वो पेरेंटल फिनोटाइप रिसेसिव वाला से वो क्रॉस कर रहा है, डन। नेक्स्ट डाई हाइब्रिड के अंदर भी, इन डाई हाइब्रिड test cross, इसके अंदर भी क्या होगा, सेम रेशियो आएगा। ओके, जैसे कि आपका होगा, यहाँ पे किसके साथ क्रॉस करने वाला है ये, capital Y small y and capital R small r, ये हो गया क्या एफ वन जनरेशन का। और किसके साथ करेगा, small y small y small r small r r के साथ। ये क्या हो गया F one generation, F one generation. Okay, कौन सा generation, F one generation, done. Okay, ये एफ वन जनरेशन का हो गया। और ये क्या है, parental phenotype, recessive phenotype parental. जब ये आपस में क्रॉस करेंगे तो फॉर्मेशन फॉर्मेशन किसका होगा, ये आपका फॉर्म होगा, यह स्ट्रक्चर यहाँ पे फॉर्म होगा इस तरीके से। पहले तो यहाँ पे क्या आएगा, इसका जो जेन, ये genetics किसका आएगा पहले, इसमें गैमेट्स का कौन कौन सा आएगा, कैपिटल वाई अलग आएगा, ओके, कैपिटल आर, ये दो अलग आएंगे। ओके, इसमें चार टाइप का गैमेट आएगा, डन। और ये जो गैमेट है किसके साथ क्रॉस करेगा, यहाँ से स्मॉल वाई, यहाँ से क्या निकल के आएगा, small y and small r, ये small y and small r आएंगे। और यहाँ से चार जो गैमेट है वो अलग अलग डिफरेंट टाइप का निकल के आएगा। ओके, इस तरीके से capital Y capital R, next capital Y small r, फिर again small y capital R and small y small r, ये चार टाइप का यहाँ पे गैमेट निकल के आया। ओके, अब ये क्रॉस करेंगे किससे, ये आपका निकल के आ गया, ये स्मॉल वाई स्मॉल are, ये सारा जब क्रॉस करके रिजल्ट क्या आएगा आपका, रिजल्ट आएगा capital Y small y and capital R small r। जब इसके इसका क्रॉस इसके साथ होगा तो अगेन इसका cross capital Y small r के साथ होगा तो क्या होगा, capital Y small y and small r small r. Okay, और ये आपका हो गया, जब इसके साथ करेगा तो थर्ड वाले के साथ तो small y small y and capital R small r, again इसका ये रिसेसिव जो पेरेंटल है वो करेगा दोनों के साथ तो क्या होगा, small y small y and small r small r, done. तो ये आपका हो गया पुन्नेट स्क्वायर से अपन ने यहाँ पे निकाला इसको, ये फॉर्मेट जो है वो क्या है, पुन्नेट स्क्वायर वाला, डन।
तो इसका जो जीनोटाइपिक रेशियो है वो क्या होगा, जीनोटाइप रेशियो ये आपका क्या होगा, one is to one is to one. Okay, one is to one is to one is to one. यहाँ पे डाई हाइब्रिड के अंदर जितना भी आपको पार्टिकल मिल रहा है, जैसे कि ये क्या है, capital Y small Y capital R small R, ये कितना इसमें डोमिनेंट है, टू डोमिनेंट, इसका भी एक ही आपको मिलेगा। ओके, नेक्स्ट ये capital Y small Y small R यानी वन डोमिनेंट, ये भी आपको वन मिलेगा। और again small Y small Y capital R small R, ये आर डोमिनेंट जो है वो भी आपको क्या मिल रहा, वन। यहाँ पे क्या वाई डोमिनेंट मिला। ओके, अगेन अब यहाँ पे क्या कौन सा डोमिनेंट पार्ट आएगा, ये वन डोमिनेंट, ये डोमिनेंट जो है वो आर वाला रीजन, are जो है इसका ये गैमेट वो डोमिनेंट है यहाँ पे। ओके, नेक्स्ट एंड लास्ट इसमें रिसेसिव में आ गया आपका ये जीनोटाइप होगा small Y small Y small R small R, ये एक ही है, क्या है ये रिसेसिव, ये रिसेसिव फॉर्म हो गया। ओके, डाई हाइब्रिड के अंदर, तो इसलिए इसका जो रेशियो आएगा one is to one is to one is to one, क्योंकि सारा पार्टिकल जो इसके अंदर गैमेट सारा फॉर्म हो रहा है वन में। ओके, फिनोटाइपिक रेशियो क्या होगा इसका, फिनोटाइप रेशियो ये भी क्या होगा इसके अंदर, again one is to one is to one is to one. तो यहाँ पे फिनोटाइप कैसे होगा, ये जब दोनों, ये क्या है कैपिटल कैपिटल तो है, यहाँ पे क्या होगा टॉल का, टॉल का फॉर्मेशन करेगा। ओके डन। तो इस तरीके से यहाँ पे फिनोटाइप का भी रेशियो अगेन यहाँ पे सेम आएगा। और जीनोटाइप और फिनोटाइप का रेशियो अगर दोनों जगह सेम आए तो आपको क्या समझना है कि वो क्या है, test cross है। डन। ये बैक क्रॉस का सब पार्ट था। अब अपन यहाँ पे test cross के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं। Okay, important point about important points about test cross. Done. तो पहला पॉइंट इसके अंदर है, फर्स्ट पॉइंट, ये जो क्रॉस है it is useful for it is useful useful to identify, क्या आइडेंटिफाई करेगा, जीनोटाइप genotype of an organism, okay, which is showing dominant dominant phenotype, okay okay. तो जैसे कि अगर डोमिनेंट रहेगा तो उसके अंदर होमोजाइगस क्या होगा, होमोजाइगस, या फिर क्या होगा, हेट्रोजाइगस, ये दो कंडीशन होगा। ओके, तो ये किसके लिए आइडेंटिफाई करेगा क्या, जीनोटाइप का किसी ऑर्गेनिज्म का जो कि डोमिनेंट फिनोटाइप शो कर रहा है। Done. Next point, second one, second point है इसके बारे में क्या, you it is useful for it is useful for knowing knowing type of type of gametes. जैसे आपको टाइप ऑफ गैमेट अगर निकालना है तो आप उसके थ्रू निकाल सकते हो। जैसे कि एफ वन प्रोजेनी है, अब उसका पेरेंटल कॉम्बिनेशन निकालना है, डन, या फिर उसका गैमेट आपको निकालना है, तो अभी अपन ने वहाँ पे ऊपर में देखा क्या, इस तरीके से ये वाला पार्ट, जैसे कि ये गैमेट है एफ वन का, इसका अगर आपको निकालना है तो ये गैमेट आ गया, ये क्या है, गैमेट, डन। यहाँ पे दो गैमेट निकलेगा, कैपिटल टी स्मॉल टी, और यहाँ से क्या गैमेट निकलेगा रिसेसिव पार्ट से, स्मॉल टी, डन। तो कितने टाइप का गैमेट यहाँ पे हो गया, यहाँ पे हो गया टू टाइप का गैमेट। ओके, एक तो हो गया ये और एक हो गया स्मॉल टी वाला, डन। तो ये यहाँ पे अपन गैमेट का इंफॉर्मेशन यहाँ से मिल जाएगा, done. Next point, third one, it is useful for useful for identification of identification of linkage, यानी कि लिंकेज होगा कि नहीं उसके थ्रू यहाँ पे अपन समझ लेंगे कि कैसे वो test cross भी बताएगा कि अगर पेरेंट्स के साथ अगर लिंक कर रहा है तो उसके अंदर वो लिंकेज होगा, डन, अदरवाइज लिंकेज यहाँ पे शो नहीं करेगा, डन। जो ये जो अपन ने क्या देखा test cross के बारे में, और आउट क्रॉस जो है वो हमेशा क्या देगा, वो आउट क्रॉस के बारे में थोड़ा सा यहाँ पे देख लो। Next point, out cross, आउट क्रॉस, इसका जो कैसे था इसका कि आउट क्रॉस यहाँ पे एफ वन जनरेशन वाला था, अब ये किसके साथ, डोमिनेंट वाला, डोमिनेंट पेरेंट, ये क्या है F one generation, F one, और ये क्या है डोमिनेंट पेरेंट, पेरेंट। ओके, ये दोनों आपस में क्रॉस करेंगे तो क्या निकलेगा यहाँ पे, यहाँ से दो गैमेट निकलेगा, कैपिटल टी स्मॉल टी और यहाँ से कैपिटल टी। जब ये दोनों आपस में क्रॉस करेंगे तो क्या निकलेगा, capital T capital T, again ये स्मॉल टी और स्मॉल टी कैपिटल टी करेगा तो कैपिटल टी स्मॉल टी। यहाँ पे जो फॉर्मेशन होगा ऑल टॉल, क्या है tall, capital T small T tall. इसका जो जीनोटाइपिक रेशियो होगा वो भी क्या होगा, वन is to one, और फिनोटाइपिक रेशियो जो है वो क्या होगा, ऑल टॉल। ये ज़्यादा इंफॉर्मेटिव नहीं है, इसलिए इसका जो यूज़ है वो किसी भी चीज़ में नहीं किया जाता आउट क्रॉस के बारे में। It is not very much informative, okay, इसलिए इसको लास्ट पॉइंट में अपन ने यहाँ पे देखा। जो ये डोमिनेंट पेरेंट है और ये एफ वन जनरेशन, ओके, इसके साथ जब क्रॉस होगा तो ये रिजल्ट आएगा। डन। तो ये हम लोगों ने समझा बैक क्रॉस के अंदर test cross जो कि ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उसके अंदर लिंकेज शो करेगा। लिंकेज अगर फाइंड करना है तो आपको test cross करवाना पड़ेगा। ओके, ये तीन पॉइंट था test cross के बारे में। और ये डाई हाइब्रिड के अंदर test cross, ओके, और MONOHYBRID के अंदर test cross, ये हम लोगों ने समझा। अगर इससे रिलेटेड कोई प्रॉब्लम हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करो। ओके, और ncert biology आप रीडिंग लगाते रहो, genetics का जो टॉपिक है वो पढ़ते रहो। ओके, और फिर मिलते हैं अगले वीडियो अगले लेक्चर में नए टॉपिक के साथ। Stay tune, thanks for watching.